नमस्कार साथियों, zumaxaa channel में आप सभी का स्वागत है। आज अपन बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पे चर्चा करेंगे। आज अपन फूड पे बात करेंगे, पोषण पे बात करेंगे। तो देखिए, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा, जो मानव शरीर है उसको कार्य करने के लिए क्या है, पोषण की आवश्यकता होती है। जैसा कि आप सभी काम पे जाते होंगे तो आपको क्या है, भूख लगती है, और मान लीजिए आपको जब भूख लगी और मैं खाना ना दूं तो आप सोच सकते हैं कि कैसी स्थिति होती है। तो इसलिए आज अपन भूख के मुद्दे पे बात करेंगे, फूड पे बात करेंगे। कोई भूखा ना सो पाए भारत में, इसलिए एक एक्ट बनाया गया था जिसे National Food Security Act कहा जाता है। अभी हाल ही पे इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, क्या सरकार की राय है, तो संपूर्ण मामला देखने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अभी हुआ क्या है, सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है, एक पीआईएल लगाई गई थी। आपको मालूम होगा पीआईएल क्या होता है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन होती है। आपको मालूम होगा अभी कोविड नाइनटीन आया था, लॉकडाउन हो गया था, तो उसमें क्या हुआ था, बहुत सारे जो वर्कर है वो माइग्रेंट वर्कर जो थे एक जगह से दूसरी जगह क्या हुआ था, वो गए थे। तो क्या हुआ था, उनके खाने को लेके, उनके राशन कार्ड उनके पास नहीं है तो उनको भोजन कैसे उपलब्ध कराया जाएगा, ये सारी चीजों को लेकर क्या है, टॉप कोर्ट जो अपना सुप्रीम कोर्ट है वहां पे भी एक क्या हुआ था, प्ली लगाई गई थी। उस प्ली में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था सरकार को कि कोविड नाइनटीन के दौर में जो अपने माइग्रेंट वर्कर है वो क्या है, अपने देश की कहीं ना कहीं नींव है, वो अपने देश के विकास में बहुत महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। तो क्या करना था सरकार को और स्टेट को ये ऑर्डर दिया गया था कि वो उनके क्या है, खाने की जरूरत को, फूड की जरूरत को पूरा करे, कोई भी आदमी अपने यहाँ भूखा ना सो पाए। तो उसी मुद्दे को देखिए आगे बढ़ाते हुए अभी कोर्ट क्या कर रहा था, एक पब्लिक इंटरेस्ट मैटर पर बात चल रही थी माइग्रेंट वर्कर से रिलेटेड, वही कोविड नाइनटीन पेंडेमिक में जिसमें लॉकडाउन लगाया गया था उसी की बात चल रही है। तो अभी कोर्ट ने ये कहा है कि जो भारत है, जो भारत की संस्कृति है, आप तो जानते होंगे भारत की संस्कृति वसुधैव कुटुंबकम पर कार्य करती है, अपनी संस्कृति सबको आगे लेकर चलने की बात करती है, और अपनी संस्कृति कहती है कि अतिथि देवो भवा, कि अपने घर में जो भी आता है वो कभी भूखा ना जाए, अपने देश में अपने घर में कोई भूखा ना सो पाए। तो उसी चीज को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अपना कल्चर है इंश्योर करना कि nobody goes to sleep empty stomach, अपने यहाँ भारत में कोई भी भूखा ना सो पाए। सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कहा है और सेंट्रल गवर्नमेंट को ये कहा है कि जो National Food Security Act है उसके द्वारा आप भारत के अंदर हर व्यक्ति तक खाना पहुंचाइए, अंतिम पंक्ति तक खाना पहुंचाइए। तो अब अपन बात करते हैं National Food Security Act क्या होता है। तो देखिए 2013 में इसको स्टार्ट किया गया था। इसका उद्देश्य क्या था, न्यूट्रिशन वैल्यू वाला फूड, अच्छा फूड, उच्च क्वालिटी का फूड हर व्यक्ति तक पहुंचाना था, आखिरी आदमी तक पहुंचाना था। इसमें 50% करीब जनसंख्या जो थी वो अर्बन की ली गई थी, 75% लोग जो था कवरेज रखा गया था वो रूरल एरिया का रखा गया था। आप एवरेज देखेंगे तो 67% लगभग लोगों को खाना पहुंचाना था। और इसमें क्या किया गया था, हर मंथली हर व्यक्ति को 5 केजी लगभग खाना प्रोवाइड किया गया था। इसमें जो लैक्टेटिंग मदर होती है, है ना, जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है, उनको भी कम से कम 6000 रुपए तक की क्या है रिलीफ प्रदान किया गया था, एक तरीके से क्या किया था, उनको भी सुविधा दी गई थी। तो ये मैंने आपको सरल शब्दों में थोड़े प्रावधान बताए और भी प्रावधान थे। अब अपन आगे देखते क्या है पूरा मामला। तो देखिए यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। देखिए तो अब क्या हुआ, इसको लेके जो प्ली लगाई गई थी, जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन थी, उसमें जो जस्टिस साहब थे एम आर शाह और हेमा कोहली जी ने कहा है कि सेंटर क्या करे, एक नया सा क्या करे, फिर से एक सबमिट फ्रेश चार्ट करे कि कौन से माइग्रेंट और ऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर हैं जो ई श्रम पोर्टल पर रजिस्टर्ड किए गए हैं, उनकी जानकारी मांगी गई है। आपको मालूम है कोविड नाइन्टीन में एक पोर्टल बनाया गया था ई श्रम पोर्टल, जिसमें क्या करना था, माइग्रेंट वर्कर को रजिस्टर कर सकते थे, उनकी जो भी जरूरतें हैं, जो उनकी नौकरी की, तो सब चीजों को एक साथ लाकर उनको क्या है सुविधा दी गई थी। तो उसका एक फ्रेश चार्ट मांगा गया है। ये भी कहा गया है कि यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या है दायित्व बनता है कि एनएफएसए के तहत सबको पहुंचाए खाना लास्ट मैन तक। और ये भी कहा है कि हम ये नहीं कह रहे कि सेंटर कोई काम नहीं कर रहा है, सेंटर ने अच्छा काम किया है कोविड नाइन्टीन में, फूड ग्रेन पहुंचाया है पीपल को कोविड नाइन्टीन के दौरान, माइग्रेंट वर्कर को किसी को भी भूखा नहीं रहने दिया है। तो हम चाहते हैं कि यही प्रथा को आगे बढ़ाया जाए, इसको कंटिन्यू रखा जाए और हर व्यक्ति को क्या खाना पहुंचाया जाए, कोई भी भूखा ना सो पाए, ऐसा कहना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं बेंच का। अब अपन आगे देखते हैं, आप यहाँ हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं जो प्ली लगी थी, तो आपको मालूम है प्ली लगी थी सुप्रीम कोर्ट में लगी थी, तो एक पक्ष होगा एक विपक्ष होगा। तो जो एडवोकेट प्रशांत भूषण जी हैं, जो कि क्या एक्टिव, सोशल एक्टिविस्ट जो होते हैं, जो माइग्रेंट वर्कर के लिए कार्य करते हैं, उन्होंने ये लगाई थी। तो उनकी तरफ से उनका कहना है कि जो कंट्री की पॉपुलेशन है, क्या होता है कि जो National Food Security एक्ट में एक प्रावधान है कि 2011 की जो जनगणना है उसके आधार पर सुविधा प्रदान की जा रही है। तो इनका ऐसा कहना है प्रशांत भूषण जी का कि जो 2011 की सेंसस है उसके बाद से अपनी पॉपुलेशन काफी बढ़ चुकी है, और यदि अपन 2011 के आधार पर क्या करेंगे, बेनिफिशियरी डिसाइड करेंगे, तो बहुत सारे लोग क्या है इससे छूट जाएंगे। और उन्होंने ये कहा है कि बहुत सारे एलिजिबल और नीडी बेनिफिशियरी जो है वो डिप्राइव हो जाएंगे बेनिफिट के, यदि लॉ को सही तरीके से क्या इफेक्टिवली उसको क्या नहीं किया गया, एनफोर्स नहीं किया गया। तो इनकी मांग है कि उसको अच्छे से एनफोर्स किया जाए और सभी तक खाना पहुंचाया जाए। और आप यहाँ पे देख सकते हैं उनका ये भी कहना है कि यदि पर कैपिटा इनकम जैसा कि सरकार बता रही है भारत के व्यक्ति की बढ़ गई है, पीपल की बढ़ रही है, तो भारत ग्लोबल हंगर इंडेक्स में जितनी पीछे रैंकिंग क्यों आ रही है, इतना भारत ग्लोबल हंगर इंडेक्स पे दिन पे दिन क्यों गिरता जा रहा है यदि सब पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है। पर कैपिटा इनकम का मतलब है भारत में हर व्यक्ति की लगभग क्या हो रहा है, जो सैलरी है वो बढ़ रही है, मैंने आपको सरल भाषा में बताया। और आपकी सैलरी बढ़ रही है तो आप खाना तो खा ही सकते हैं, लेकिन ऐसा तो हो नहीं रहा क्योंकि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में कहीं ना कहीं आपकी स्थिति खराब हो रही है। आप यहाँ हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन आगे बात करते हैं, तो अब आप देखिए सरकार का क्या कहना है, सरकार का पक्ष भी बहुत जरूरी है। तो एडिशनल सोलिसिटर जनरल जी हैं, उन्होंने ये कहना है कि उन्होंने एक सेंटर को ने एक अपीयरिंग फॉर द सेंटर जो आए थे उन्होंने सबमिट किया है कि भारत में 81.35 करोड़ बेनिफिशरीज जो है उनको National Food Security एक्ट के तहत कवर किया जा रहा है, और ये बहुत बड़ा नंबर होता है इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में। तो इनका कहना है कि हम सभी को सुविधाएं दे रहे हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 2011 की सेंसस जैसा कहा जा रहा है कि उसके आधार पर हम सुविधा दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं है। 2011 की सेंसस ने किसी को नहीं, गवर्नमेंट को बिल्कुल नहीं रोका है, और गवर्नमेंट दिन पर दिन क्या कर रही है, एनएफएसए के तहत लोगों को कवर करने की कोशिश कर रही है। और यहाँ पे देखिए भूषण जी जो है उनका यह भी कहना है कि 14 स्टेट ने क्या किया, एफिडेविट फाइल की है और उन्होंने बताया है कि जो कोटा था उनको दिया गया था फूड ग्रेन का वो खत्म हो गया है। होता क्या है, एनएफएसए के तहत स्टेट को भी कुछ क्या है फूड प्रोवाइड किया जाता है और फिर क्या है स्टेट को आगे लोगों को करना देना पड़ता है, जो माइग्रेंट वर्कर है, जो जरूरतमंद लोग हैं। लेकिन क्या स्टेट का ऐसा कहना है, लगभग चौदह स्टेट का जो प्रशांत भूषण जी बता रहे हैं कि उनके पास क्या था, जो खाने का कोटा था वो खत्म हो चुका है, तो अब वो आगे कैसे बांटेंगे। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन आगे देखते हैं तो फिर टॉप कोर्ट ने क्या कहा, तो टॉप कोर्ट ने ये कहा है कि पहले भी हमने बोला था कि 2011 की जो सेंसस फिगर है उसके हिसाब से लिमिट नहीं करना है लोगों को, ज्यादा से ज्यादा लोगों को खाना पहुंचाना है। और ये जो खाना पहुंचाने का जो दायित्व है सरकार का और व्यक्ति का खाना खाने का अधिकार है, जो उसका राइट टू फूड है, वो अपने संविधान की सबसे बड़ी किताब अपना कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल राइट में आर्टिकल 21 के तहत कवर होता है। आपको मालूम होगा आर्टिकल 21 है protection of life and personal liberty, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। उसी के अंदर आता है कि हर व्यक्ति को खाना मिलना चाहिए। और एक आप देख सकते हैं एक मानव अधिकार भी, यदि आप मानव के रूप में पैदा हुए हैं तो आपको खाना तो जरूरी से मिलना चाहिए, क्योंकि उसके बिना आपका कोई भी काम नहीं चल सकता है। और फिर आप देख सकते हैं सरकार ने बताया पिछले आठ सालों में क्या हुआ है, NFSA per capita income of the population India की 33.4% से बढ़ी है, मतलब पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है। और ये बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। इसमें क्या है, जो लोग कैपिटा इनकम के नीचे थे वो हायर इनकम क्लास में क्या है पहुंच चुके हैं और वो अब वल्नरेबल नहीं रह गए और वो अपने खाने की जरूरतों को आसानी से पूरा कर रहे हैं। ये डेटा 2013-14 से इसको कंपैरिजन किया गया है, तो आप हिंदी में भी देख सकते हैं। तो आई होप आपको पूरा मामला समझ में आया होगा, एनएफएसए समझ में आया होगा। अब इसकी हियरिंग आगे 8 दिसंबर से फिर से स्टार्ट होगी, जो भी निर्णय आएगा मैं आपको बताऊंगा। आप यहाँ हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.